नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. देखिए, आपने दो चीज़ों का नाम सुना होगा। सबसे पहली बात तो आपने वेब पेज का नाम सुना होगा, यानी कि वेबसाइट, वेबसाइट के अंतर्गत वेब पेजेस होते हैं। तो वेब पेज किससे मिलकर बने होते हैं? HTML से, ठीक है। तो और HTML के बाद आपने एक और नाम सुना होगा HTML5। दोनों है क्या, दोनों के अंतर्गत हम जो है अंतर यहाँ पर जानेंगे, यानी कि डिफरेंस दोनों के अंतर्गत देखेंगे और कौन-कौन से अंतर है वो भी हम यहाँ पे जानने वाले हैं। तो वेब पेज होता क्या है वो मैं आपको एक बार बता दूं, ठीक है। तो देखिए, हम चलते हैं कहाँ पे, गूगल पे, ठीक है। अब गूगल पे चलने के बाद हम देखिए यहाँ पे देखते हैं, कोई भी चीज़ अगर देखें, हम एक वेबसाइट खोल लेते हैं, ठीक है। हम मान लीजिए देखिए M C U dot A C dot in एक वेबसाइट हम खोल लेते हैं और इस वेबसाइट के अंतर्गत हम जाकर देखेंगे, हमको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी उसे कंपनी या उस संस्था या फिर जो भी हमारे एजुकेशन संस्थान है उससे रिलेटेड। तो आप समझ सकते हैं कि जो वेबसाइट होती है वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होती है, पर उसी इन्फॉर्मेशन में से अगर हम चाहें कि कैटेगराइज वाइज देखें, कैटेगरी वाइज, तो जैसे मान लीजिए हमको एग्जामिनेशन से रिलेटेड चीज़ें देखना है, तो हमने एग्जामिनेशन वाले सेक्शन पर क्लिक किया और ये हमारी एग्जामिनेशन से रिलेटेड चीज़ें आ गई। तो ये क्या है, ये एग्जामिनेशन से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो हो गई हमारी वेब पेज। अब वेब पेज भी अलग-अलग प्रकार से हम देख सकते हैं, जैसे कि पहले समय की अगर बात करें तो देखिए कुछ स्टैटिक वेब पेज होते थे और कुछ डायनेमिक, अभी भी हमको इसी प्रकार देखने को मिलते हैं। पर यहाँ पे वो स्टैटिक और डायनेमिक वेब पेज के अलावा भी यहाँ पे अगर हम देखें तो हमको देखिए जैसे होम पेज में हम चलें तो होम पेज में हमको देखने को मिलता है कि हमको यहाँ पे टेक्स्ट भी देखने को मिल रहा है, ठीक है, कुछ लिंक देखने को मिल रही है। देखिए यहाँ पे ग्राफिक्स भी देखने को मिल रही है। ग्राफिक्स के साथ साथ हमको देखिए मार्क्यू वगैरह, वीडियो वगैरह, आइडियो वगैरह सारी चीज़ें हमको यहाँ पे देखने को मिल रही है, एनिमेशन वगैरह। तो जबकि पुराने समय में इस प्रकार की फैसिलिटी नहीं हुआ करती थी। तो आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया, हम बेसिक और जान लेते हैं यहाँ पे। तो हमको जानना क्या है, HTML और HTML5 में अंतर। तो HTML की अगर बात करें तो हमने क्या देखे, दोनों का ही काम है एक वेब पेज का निर्माण करना, पर इसमें आपको कम फैसिलिटी देखने को मिलती है और इसमें आपको ज़्यादा फैसिलिटी देखने को मिलती है, क्योंकि परिस्थिति के अनुसार या फिर रिक्वायरमेंट के अनुसार चीज़ें आगे बढ़ते जा रही है और ज़रूरतें भी बढ़ते जा रही है। उन्हीं ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इसको अपग्रेड करना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम जानते हैं यहाँ पे HTML और HTML5 में अंतर, ठीक है। तो HTML क्या होता है, HTML का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट। HTML का मतलब क्या होता है, hyper text markup language, hyper text markup language, ठीक है, ये होता है। अब हाइपर टेक्स्ट मतलब जैसे कि मैंने बताया लिंकिंग वाला टेक्स्ट, ठीक है। मार्कअप मतलब इस प्रकार से लिखा जाता है और लैंग्वेज मतलब कोई भी विचारों का आदान प्रदान करने के लिए एक माध्यम होती है। तो उसी का शॉर्ट फॉर्म क्या बन गया, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, यानी कि HTML। एक वेब पेज बनाने वाली लैंग्वेज है, जिसकी अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे अन्य लैंग्वेज जैसे कि हम देखें सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है और अन्य जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उनसे थोड़ा हटकर है। क्यों? क्योंकि इन लैंग्वेजेस को समझना थोड़ा कठिन होता है और HTML को समझना थोड़ा आसान होता है। क्यों? क्योंकि इसमें नॉर्मली आप देखें, नॉर्मल आप इस प्रकार से ब्रैकेट लगाओ और कोई भी टैग लिख सकते हैं। जैसे HTML भी अपने आप में एक टैग है, मेन टैग हम इसे बोल सकते हैं, बाकी हेड है, बॉडी है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। ठीक है, एक नए कोर्स को हम लॉन्च करेंगे जिसमें हम वेब डिज़ाइनिंग को कंप्लीट विस्तार से देखेंगे। ठीक है, दूसरी चीज़ अगर बात करें तो HTML को सीखना और समझना काफ़ी आसान होता है। साथ ही साथ हम देखें तो आसानी से इसे हम चेंज कर सकते हैं। जैसे आप, आप कोई वेब पेज बनाओ और वेब पेज में आप चाहते हैं चेंजेस करें तो उसको भी हम आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा हम देखें तो इसकी आसानी या इसकी सरलता के कारण काफ़ी पॉपुलर हो गई है ये HTML लैंग्वेज। ठीक है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। साथ ही ये केस सेंसिटिव नहीं है। केस सेंसिटिव का मतलब होता है जैसे मान लीजिए आपने ए लिखे और एक स्मॉल ए लिखे तो दोनों का मतलब जो होता है एक ही होता है। ठीक है, जबकि अगर जावा स्क्रिप्ट की बात करें तो जावा स्क्रिप्ट में आपको ये दोनों का मतलब अलग-अलग देखने को मिलता है। ठीक है, इसके साथ ही हम देखें तो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज है। किसी भी प्लेटफॉर्म, विंडोज़ हो, लाइनक्स हो या अन्य कोई प्लेटफॉर्म हो, कहीं पे भी ये आसानी से रन की जा सकती है। मतलब ये काफ़ी अच्छी लैंग्वेज है वेब पेज बनाने के लिए। दूसरी चीज़ हम अगर बात करें यहाँ पे तो इसके कुछ यूजेस होते हैं और एक्स्ट्रा, जैसे कि वेब डेवलपमेंट या वेब पेज बनाने के लिए तो इसका यूज़ होता ही होता है। साथ ही साथ जो है नेविगेशन के लिए भी इसका यूज़ होता है। नेविगेशन का मतलब होता है जैसे आपने कोई मेनू बना दी इस प्रकार से, तो आप नेविगेट कर सकते हैं एक मेनू से दूसरे मेनू पूरे वेब पेज में। ठीक है, वेबसाइट में आप नेविगेट कर सकते हैं। गेम डेवलपमेंट में इसकी सहायता ली जाती है HTML की। इसके अलावा आप जो है ग्राफिक्स को मेंटेन कर सकते हैं वेब पेज के अंतर्गत HTML की सहायता से। तो ये, ये तो होगा बेसिक रूप से HTML के कुछ हमने बेसिक फीचर्स देखें, उसके कुछ यूजेस देखें। अब हम जान लेते हैं HTML5। तो देखिए HTML तो वही हो गया, 5 मतलब हो गया उसका वर्जन। वर्जन देखिए, वर्जन का मतलब क्या होता है? वर्जन का मतलब होता है कोई भी चीज़ ज़रूरत के हिसाब से जब अपग्रेड होने लगती है, अपग्रेड मतलब उसमें कुछ फीचर्स जुड़ने लगते हैं तो उसको एक नाम दे दिया जाता है। जैसे HTML जो था, HTML वो 1 था ऐसा मान लीजिए, तो 1 2 3 4 5, अभी लेटेस्ट में 5 चल रहा है, तो इसका लोगो भी आप देख सकते हैं। तो 5 अभी वर्तमान में इसका वर्जन है, आगे और बढ़ेंगे ज़रूरत के हिसाब से। तो HTML का ही अपग्रेडेड वर्जन जो कि ज़रूरत के हिसाब से इसमें फैसिलिटी जुड़ते गई, तो उसका नाम क्या दे दिए हमने, HTML5 दे दिए। तो HTML5 काफ़ी एडवांस है, किससे, HTML से। ठीक है, इसके अलावा देखिए वर्तमान में आपको ज़रूरतें बहुत सारी देखने को मिलती है, बहुत सारे चैलेंजेस देखने को मिलते हैं। तो उन सभी चैलेंजेस को यहाँ पे हल करने का काम किसके द्वारा किया जा रहा है, HTML5 के द्वारा किया जा रहा है। साथ ही साथ देखिए बहुत सारे फीचर्स इसमें देखने को मिलते हैं, जैसे आइडियो को हम इसमें मेंटेन कर सकते हैं, टेक्स्ट तो कर ही सकते हैं, ग्राफिक्स कर सकते हैं, वीडियो कर सकते हैं, एनिमेशन कर सकते हैं। ठीक है, अदर जो प्लेटफॉर्म है उनसे भी हम जो है वेब पेज में जो सारे कंटेंट है उनको मेंटेन कर सकते हैं। इसके अलावा टेक्स्ट न्यू फीचर्स भी आया है, साथ ही साथ एडवांस टेक्स्ट से रिलेटेड भी फीचर्स यहाँ देखने को मिलते हैं। जब हम यहाँ पे इसकी सारी कोडिंग करेंगे तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके अलावा आसानी से हम इसमें कोड राइट कर सकते हैं। यहाँ तक कि जब हम कोड लिखते हैं तो कोड लिखते हैं, आधा कोड लिखे, जैसे मान लीजिए हमने एच टी एम ए लिखते तो पूरा ऑटोमेटिक एच टी एम एल आ जाता है और पूरा कोड यहाँ पे ला लेते हैं हम। जैसे मैं बताऊँ, यहाँ पे मेरे पास एक टेक्स्ट एडिटर है, देखिए ये सबलाइम टेक्स्ट एडिटर है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मान लीजिए मैंने सेव करा, इसको मैं सेव कर देता हूँ A B C dot H T M L के नाम से, ठीक है। चलिए ये तो पहले से सेव ऐसा लग रहा है, ये हम दूसरी जगह कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब ये फाइल हो गई हमारी एच टी एम एल में। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ एच टी एम एल लिखता हूँ, देखिए एच लिखा एच टी एम एल खुद ब खुद आ गया। देखिए सारे टैग ऑटोमेटिक यहाँ पर सजेशन में आ रहा है। हम जैसे जिस भी टैग के ऊपर लाकर एंटर करते हैं तो उसका पूरा का पूरा कोड हमारे सामने डिस्प्ले हो जाता है। तो ये क्या फैसिलिटी है, ये एच टी एम एल फाइव है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आसानी से हम कोड लिख सकते हैं, जिसको कोड लिखने में थोड़ी कठिनाई हो रही है वो भी यहाँ पर आसान फील करेगा। साथ ही साथ इसमें क्या क्या मेंटेन किया जा सकता है अभी बताया मैंने, ग्राफिक्स को मेंटेन किया जा सकता है, ठीक है, ऑडियो है, वीडियो है, इन सभी चीज़ों को हम वेब पेज के अंतर्गत एडिट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा कोड काफ़ी कम लिखना होता है, आसानी से कोड जो है खुद ब खुद आ जाता है। तो ये सारे फीचर्स किसके हैं, एच टी एम एल फाइव के। तो हम समझ सकते हैं यहाँ पे मैंने आपको एच टी एम एल जो है यहाँ पे देखिए एच टी एम एल बताया मैंने आपको और एच टी एम एल के सारे यूजेस बताया। उसी के यूजेस यानी कि एच टी एम एल के सभी यूजेस को एच टी एम एल फाइव के अंतर्गत किया जा सकता है, परंतु यहाँ पे एच टी एम एल फाइव में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी आपको देखने को मिलती है जो कि एडवांस फीचर्स है उसके, मतलब अपग्रेडेड वर्जन इसका कुछ फ़ायदा होना चाहिए। तो आपको दोनों में अंतर समझ में आया होगा। इन दोनों की चीज़ें और जो है हम विस्तार से वेब पेज वाले जो वीडियो है उसमें देखेंगे आगे जब कोर्स आएगा। साथ ही साथ हम जो है कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसे कि VB.net से रिलेटेड चीज़ें यहाँ पर मैं लेकर आऊँगा, ठीक है। Asp.net से जो रिलेटेड चीज़ें हैं कुछ एडवांस फीचर्स के साथ में वीडियो यहाँ पे आएंगे, तो आप बने रहिए यहाँ पे चैनल में। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली वीडियोस आपको पता चलते रहे, ठीक है। और पीडीएफ अगर चाहिए कुछ भी चीज़ों की तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी चीज़ों की लिंक आपको मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।